Hello and welcome back to my channel Learner and Informer, this is Pronoy. तो जैसे कि आप लोग जानते हैं NHPC के लिए जो electrical डिप्लोमा के लिए जो एक कंटिन्यू मिक्स्ड क्वेश्चन सीरीज का क्लास चल रहा है मेरा चैनल में, तो आज उसी का थर्ड पार्ट है, मतलब पार्ट थ्री, तीसरा क्लास है। तो अगर आप लोग अभी तक दूसरा part one and part two नहीं देखे तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में जाके चेक कर सकते हैं, या तो एक प्लेलिस्ट है double E M C Q, E E M C Q, अगर आप जाके चेक करेंगे तो वहाँ पर मिल जाएगा क्लास। और प्रीवियस जो DFCCIL का भी क्लास हुआ था लास्ट में कुछ, वो भी क्लास आप लोग मिल जाएगा और जाके आप लोग वो भी क्लास देख सकते हैं, ठीक है। तो DFCCIL हो, PGCIL हो, या तो आप SSC JE, NHPC, कोई भी एग्जाम के लिए ये क्लास आप देख सकते हैं, ठीक है। रिसेंटली PGCIL का NER north east region and NR two का भी एग्जाम होगा बहुत जल्द, उसका उसके लिए भी आप लोग ये क्लास फॉलो कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, कोई भी एग्जाम के लिए। और और एक चीज़, इसको स्टील प्लांट का हम एक शॉर्ट्स डाले थे, इसको स्टील प्लांट का एडमिट कार्ड आउट हो चुका है, अट्ठाईस तारीख को electrical का एग्जाम है, तो उसके लिए भी आप लोग ये चैनल, ये वीडियो आप लोग देख सकते हैं टेक्निकल के लिए, ओके। और नॉन टेक के लिए जो हम सोच रहे थे कुछ मिक्स्ड क्वेश्चन सीरीज कराएंगे, लेकिन वो भी मेरा एक दूसरा चैनल है लर्न विद प्रोनॉय, तो उसको भी जाके आप लोग सब्सक्राइब कर लीजिए। और ये चैनल अभी तक अगर सब्सक्राइब नहीं किए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, ओके। तो चलिए आज का वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो देखिए स्क्रीन में पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है low head plants generally use. जो प्लांट होता है तीन टाइप होता है, एक होता है लो हेड, हम लिख दे रहे देखिए तीन टाइप का प्लांट होता है। एक होता है आपका low head high discharge, low head high discharge, medium head medium discharge, ठीक है, और हाई हेड हाई डिस्चार्ज। ये थ्री टाइप्स ऑफ प्लांट होता है, मतलब पावर प्लांट में ये थ्री टाइप का प्लांट होता है। इसमें से यहाँ पर पूछा है low head plant generally use, low head plant में कौन सा टर्बाइन यूज किया जाता है, तो इसका आंसर होगा option number C, Kaplan turbine use किया जाता है। तो एक चीज आप लोग देख लीजिए, लो हेड हाई डिस्चार्ज में यूज किया जाता है Kaplan, medium head medium discharge में यूज किया जाता है Francis, Francis turbine, and high head high discharge में यूज किया जाता है पेल्टन। ये तीनों आप लोग याद रखिए। ऐसे अगर याद नहीं रहेगा तो एक काम कर लीजिए आप लोग, KFC आप लोग पता है आप लोग KFC का चिकन खाते हैं, तो KFP आप लोग याद रख सकते हैं, KFP देखिए KFNP, ये तीनों याद रख सकते हैं, कैप्लन, फ्रांसिक एंड पेल्टन, ठीक है। यह है पहला क्वेश्चन का ऑप्शन नंबर सी आंसर, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन देख लीजिए। दूसरा क्वेश्चन है in a power plant if the maximum demand on the plant is equal to the plant capacity then क्या होगा। एक पावर प्लांट में मानिए अगर क्या बोला, मैक्सिमम डिमांड और on the plant is equal to the plant capacity, अगर maximum demand equals to plant capacity हो जाएगा तो क्या होगा? Load factor will be nearly sixty percent, plant reserve capacity will be zero, diversity factor will be unity और load factor will be unity. कौन सा आंसर यहाँ पर होगा? यहाँ पर देखिए कॉन्सेप्ट आता है, हम बता दे रहे, रिजर्व कैपेसिटी होता है। रिजर्व कैपेसिटी देखिए यहाँ पर होता है रिजर्व कैपेसिटी इक्वल्स टू क्या होता है, plant capacity minus maximum demand. ये एक फार्मूला होता है, आप लोग लिख सकते हैं, reserve capacity equals to plant capacity minus maximum demand. यहाँ पर क्या बोला है, पावर प्लांट में maximum demand on the plant is equal to the plant capacity. अगर maximum demand equals to plant capacity हो जाएगा तो हम क्या बैठा सकते हैं, देखिए ये तो प्लांट कैपेसिटी है, maximum demand equals to plant capacity, ये एक आपका कंडीशन यहाँ पर दिया है। तो मैक्सिमम डिमांड में जाएगा, डिमांड के जगह में हम अगर प्लांट कैपेसिटी बैठा बैठा देंगे तो ये क्या हो जाएगा, आपका रिजर्व कैपेसिटी जीरो हो जाएगा, ये आपका आंसर हो जाएगा। तो ये कौन सा ऑप्शन में है, देखिए देखिए पहला तो load factor will be nearly sixty percent, दूसरा है plant reserve capacity will be zero, plant reserve capacity will be zero, option number B इसका आंसर हो जाएगा। ये जो फॉर्मूला है आप लोग याद रखिए, इससे मैथ आता है और हम भी कराएंगे इसके, इसका बाद जितना भी कंटिन्यू वीडियो होगा उसमें, ठीक है। Reserve capacity equals to plant capacity minus maximum demand, clear. So देखिए तीसरा क्वेश्चन, देखिए तीसरा क्वेश्चन है diversity factor in a power system is, क्या होता है, diversity factor in a power system is always less than unity, normal normally less than unity, always more than unity, normally more than unity, कौन सा ऑप्शन होता है? तो देखिए यहाँ पर डाइवर्सिटी फैक्टर जो होता है, diversity factor diversity factor diversity factor is always greater than unity, तो ऑप्शन नंबर क्या होगा, ऑप्शन नंबर डी होगा इसका आंसर। और डाइवर्सिटी फैक्टर इक्वल्स टू इसका फॉर्मूला क्या होता है, sum of individual maximum demand divided by maximum demand on station. क्या बोले हम, diversity factor is equal to क्या होता है, sum of sum of individual maximum demand divided by maximum demand on station. ये होता है आपका डाइवर्सिटी फैक्टर का फॉर्मूला। और याद रखिए diversity factor is always greater than one, it means option number D इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। ये देखिए ये जो मैथ कराएंगे ना, ये तो एसएससी का तो बहुत अच्छा क्वेश्चन, मतलब बेस्ट क्वेश्चन है, या तो आप लोग कोई भी एग्जाम में आप लोग देखिए, कोई भी एग्जाम में ये क्वेश्चन बहुत बार आ चुका है, तो इसीलिए हम ये क्वेश्चन समझें, इंपॉर्टेंट है, तो आप लोग जरूर ये क्वेश्चन देखिए। क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन दिया है the making current of three phase breaker with rating 2000 MVA 33 kilo volt will be. Making current क्या होगा यहाँ पर, तो मेकिंग करंट का I hope formula आप लोग को पता है। मेकिंग करंट इक्वल्स टू क्या होता है, 2.55 into ब्रेकिंग करंट, ठीक है। तो यहाँ पर मेकिंग करंट आप लोगों को पूछा है, तो 2.55 इंटू ब्रेकिंग करंट जरूरत है। तो ब्रेकिंग करंट निकालने के लिए क्या करना पड़ेगा, देखिए एक फॉर्मूला होता है यहाँ पर, S equals to root three V into I B, ठीक है। तो यहाँ आई बी क्या है, आई बी है आपका ब्रेकिंग करंट। तो अगर आई बी निकालना है तो क्या करेंगे, I B equals to S upon root three into V. S का वैल्यू क्या है, देखिए यहाँ पर क्वेश्चन में आपका रेटिंग दिया है, एस का वैल्यू है टू थाउजेंड एम बी ए, तो एस का वैल्यू आपका हो जाएगा टू थाउजेंड एम बी ए, ठीक है। इसको अगर वोल्ट में कन्वर्ट कर लेंगे ten to the power six, और यहाँ पर देखिए वोल्टेज कितना है आपका, वोल्टेज है आपका थर्टी थ्री किलो वोल्ट, इसको भी वोल्टेज में कन्वर्ट कर लेंगे, किलो वोल्ट से वोल्ट में कन्वर्ट कर लेंगे तो ten to the power three इसका कन्वर्सन हो जाएगा। तो देखिए यहाँ पर अगर बैठा देंगे तो क्या होगा, यहाँ पर बैठा देंगे तो two thousand into ten to the power six divided by thirty three into ten to the power three, और आगे क्या है एक रूट थ्री, तो root three into thirty three into ten to the power three, ये होगा आपका आई बी ब्रेकिंग करंट। इसके साथ अगर क्या मल्टीप्लाई करेंगे, ये तो ब्रेकिंग करंट हो गया, ब्रेकिंग करंट के साथ अगर हम हम लोग मल्टीप्लाई कर देंगे टू पॉइंट फाइव फाइव, तो मेरा आंसर निकल के आ जाएगा eighty nine point two, eighty nine point two kilo ampere, ऐसा कुछ आंसर निकल के आ जाएगा। तो देखिए ऑप्शन नंबर डी है इसका आंसर, 89.2 आता है। कैलकुलेशन करके आप लोग एक बार देख लीजिएगा, यहाँ पर अगर कैलकुलेशन करेंगे तो झूठ मूठ का वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाएगा, तो इसीलिए हम बोले ये आप लोग कर सकते हैं, ठीक है। तो क्या हुआ यहाँ पर two thousand into ten to power six divided by root three into thirty three into ten to power three into two point five five. तो ये आपका वेरी वेरी इंपॉर्टेंट एक न्यूमेरिकल है। ये अगर नहीं किए है आप लोग अभी तक तो अच्छा से एक कॉपी में नोट कर लीजिए, ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। किसी भी टेक्निकल जेई एई एग्जाम में electrical का ये क्वेश्चन आपका आता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है a fuse is provided in an electric circuit for, एक जो फ्यूज होता है इलेक्ट्रिक सर्किट में क्यों प्रोवाइड किया जाता है। ऑप्शन देखिए, पहले ऑप्शन है safeguarding the installation against heavy current, heavy current के अगेंस्ट मतलब हेवी करंट अगर फ्लो होगा उसके अगेंस्ट के अगेंस्ट में काम करने के लिए यूज़ किया जाता है फ्यूज, ये तो एक नंबर सही है। दूसरा है reducing the current flow in the circuit, ये भी सही है, जो सर्किट में करंट फ्लो को रिड्यूस करने के लिए भी फ्यूज यूज़ किया जाता है। दूसरा, तीसरा है reducing the power consumption, power अगर कंजम्पशन कम हो इसीलिए भी यूज़ किया जाता है फ्यूज। तो option number D, all option are correct, मतलब चार तीनों जो ऑप्शन दिया है सब ऑप्शन करेक्ट होगा आपका, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन एक सर्किट का क्वेश्चन है, क्वेश्चन अच्छा है तो क्वेश्चन सर्किट एक बार आप लोग बोर्ड में देख लीजिएगा, उसके बाद सॉल्व करेंगे आप लोग। तो देखिए स्क्रीन में क्वेश्चन क्या है, क्वेश्चन है इन द नेटवर्क शोन, ये जो देखिए नेटवर्क दिया है, network shown if one of the four ohm resistance is disconnected, अगर ये जो दो फोर ओम रेजिस्टेंस है इस, ये दोनों में से किसी एक को अगर हम लोग डिस्कनेक्ट कर देंगे तो when the circuit is active, disconnect करने के बाद जब सर्किट एक्टिव होगा तो the current flowing now will, current flowing क्या हो जाएगा, ऑप्शन है इंक्रीज वेरी मच, बहुत ज़्यादा हो जाएगा, डिक्रीज हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, या तो इंक्रीज वेरी स्लाइटली, मतलब बहुत तो स्लाइटली इंक्रीज होगा। क्या होगा इसका आंसर? तो देखिए कैसे हम लोग सॉल्व करेंगे इसको? ऐसे तो कोई भी एक फोर ओम रेजिस्टेंस को हम हटा के देख सकते हैं, यहाँ पर करंट मेरा क्या होगा, डिक्रीज होगा या तो इंक्रीज होगा, ठीक है। तो पहले हम लोग चेक कर लेते हैं। पहले हम लोग क्या करेंगे, पहले हम लोग देखेंगे इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना होगा। देखिए जब हम जब दोनों चार ओम रेजिस्टेंस रहता है तब मेरा इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस कितना होता है, देख लीजिए। ये क्या है, ये जो पार्ट है पहला, ये आपका है पैरेलल में, तो अगर दो दो फोर आपका पैरेलल में है तो क्या करेंगे, फोर पैरेलल फोर। डायरेक्टली तो इसका आंसर जिसका प्रैक्टिस रहेगा वो तो बता देगा टू, ये तो पैरेलल करेगा तो टू आएगा, two two four, four six ten हो जाएगा। लेकिन हम लोग, मेरा क्या रिस्पॉन्सिबिलिटी है आप लोगों को समझाना, तो समझा देंगे। देखिए फोर पैरेलल फोर क्या होता है, four into four divided by four plus four, तो फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, फोर फोर एट, तो क्या हम बोले टू ओम बोले थे, टू ओम। फिर ये वाला भी एक टू ओम और ये एक सिक्स ओम, तो कितना हुआ two two four, four six ten ohm. तो जब हम डिस्कनेक्ट नहीं कर रहे तब मेरा आर इक्विवेलेंट कितना बार निकल रहा है, टेन ओम, ठीक है। और जब हम मानिए एक फोर ओम को हम डिस्कनेक्ट कर दिए, मानिए इसको हम डिस्कनेक्ट कर दिए, मतलब ये आपका ओपन सर्किट हो गया, मतलब आपका जो यहाँ से करंट फ्लो होगा ये तो यहाँ पर जाके इधर से इधर से चल जाएगा, ठीक है, इधर से चल जाएगा, फिर आपका सर्किट कंप्लीट हो जाएगा, ठीक है। तो क्या हुआ, जब मेरा एक फोर ओम डिस्कनेक्ट कर देंगे तब मेरा आर इक्विवेलेंट कितना होगा, ये तो सब सीरीज में आ गया, तो क्या होगा छः चार दस, दस दो बारह ओम। तो यहाँ पर देखिए बारह ओम, जब मेरा डिस्कनेक्ट नहीं था तब मेरा आया था दस, और जब मैं हम डिस्कनेक्ट कर दिए तब मेरा आ गया बारह, मतलब जब हम डिस्कनेक्ट कर दिए तब मेरा रेजिस्टेंस ज़्यादा हो गया। तो नॉर्मली क्या होता है, जब रेजिस्टेंस ज़्यादा होता है तो करंट कम हो जाता है। ऐसे नॉर्मली आप लोग देख सकते हैं I is inversely proportional to one by R, जब आपका we constant रहता है, तो वोल्टेज तो दोनों जगह में कांस्टेंट है ना, तो वोल्टेज जब आपका कांस्टेंट है तब क्या होगा, I is inversely proportional to one by R. तो मेरा क्या हुआ, रेजिस्टेंस ज़्यादा हो गया तो मेरा करंट क्या डिक्रीज होगा, यही तो पूछा है। तो करंट क्या होगा मेरा, यही तो पूछा है ना, पूछा करंट क्या होगा, डिक्रीज होगा, ज़्यादा हो जाएगा, स्लाइटली इंक्रीज होगा या तो जीरो, तो डिक्रीज हो जाएगा, आंसर डिक्रीज हो जाएगा। क्योंकि और एक चीज़ भी आप लोग कर सकते हैं, देखिए यहाँ पर टेन ओम निकला है यहाँ पर, तो V equals to I R में भी आप लोग बैठा सकते हैं। रेजिस्टेंस है आपका टेन, वोल्टेज है ट्वेंटी फोर, तो आई कितना हुआ यहाँ पर, आई हुआ आपका टू पॉइंट फोर, क्लियर। अगर यहाँ पर देखेंगे तो आई कितना होगा, twelve twenty four divided by twelve equals to two, तो मेरा आई यहाँ पर डिक्रीज हो चुका है, पहले टू पॉइंट फोर एम्पियर था, फिर डिक्रीज होकर टू एम्पियर हो गया। ऐसे भी कर सकते हैं, ऐसे भी कर सकते हैं। और ये तो नॉर्मल कॉन्सेप्ट है कि जब मेरा रेजिस्टेंस जब इंक्रीज हो जाता है तब मेरा करंट डिक्रीज हो जाता है, ठीक है। तो ऑप्शन क्या होगा, ऑप्शन देख लीजिए, ऑप्शन नंबर बी इसका आंसर हो जाएगा। आज आप समझ गए, ऐसा क्वेश्चन आता है, क्वेश्चन अच्छा है लेकिन आता है क्वेश्चन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नेक्स्ट क्वेश्चन एक सर्किट का है, लेकिन वो हम लास्ट में कराएंगे, उससे पहले एक नॉर्मल क्वेश्चन करा देते। Swapping resistance is use to compensate error due to, swapping resistance किस लिए यूज किया जाता है, किस लिए, मतलब कौन सा कॉम्पेंस एरर को कॉम्पेंसेट करने के लिए स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस यूज किया जाता है। तो यहाँ पर ऑप्शन ऑप्शन होगा temperature variation, option number D. Temperature variation को क्या करने के लिए, कॉम्पेंसेट करने के लिए हम लोग यूज करते हैं क्या, स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस। तो कैसे कनेक्टेड रहता है? देखिए नॉर्मली स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस जो होता है वो तो बना हुआ रहता है मैंगनीन का, और स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस कनेक्टेड कैसे रहता है? ये तो स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस रहता है मीटर के साथ, ये जो मीटर रहता है मीटर के साथ रेजिस्टेंस में कनेक्टेड रहता है, ठीक है। स्वैम्पिंग रेजिस्टेंस ये होता है, इसको आर एस से भी आप लोग रिप्रेजेंट कर सकते हैं। और इसके साथ, इसके साथ क्या होता है, एक शांट रेजिस्टेंस कनेक्टेड रहता है, ये शांट रेजिस्टेंस आपका एक कनेक्टेड रहता है, ठीक है। तो शांट रेजिस्टेंस क्या करता है, और जो ये जो शांट रेजिस्टेंस है इसमें क्या होता है, जो नेग्लिजिबल रेजिस्टेंस कोएफिशिएंट रहता है, जो टेम्परेचर का जो वेरिएशन हो रहा है उसको रिड्यूस करता है, ठीक है। I hope समझ में आ गया, आ गया आप लोग को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the burden of current transformer is expressed in, जो करंट ट्रांसफार्मर होता है उसका बर्डन को किससे यूज किया जाता है, मतलब वोल्ट इंटू एम्पियर से हम लोग यूज कर सकते हैं, वोल्ट इंटू एम्पियर से यूज कर सकते हैं the burden of a current transformer, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the break test for the determination of efficiency of a DC machine is, जो डीसी मशीन होता है, हम बहुत बार बोला है, जितना भी वीडियो है उसमें आ, कोई डीसी मशीन का ऐसा ब्रेक टेस्ट का क्वेश्चन आता ही था, तो इसमें भी हम बोल रहे हैं जब brake test for the determination of efficiency, जो ब्रेक टेस्ट किया जाता है डीसी मशीन में, वो जो एफिशिएंसी मेजर करने के लिए, तो वो कौन सा मेथड है, इनडायरेक्ट मेथड, रीजनरेटिव मेथड ना डायरेक्ट मेथड। तो ब्रेक टेस्ट आप लोग को पता होना चाहिए, ब्रेक टेस्ट होता है डायरेक्ट मेथड, ठीक है, direct method to measure DC machine efficiency. Okay, so next question देखिए, नेक्स्ट क्वेश्चन है, in places where acid and alkyls are present the type of wiring used. जहां पर एसिड और एल्काइल्स, मतलब ऐसा कोई जगह, कोई फैक्ट्री या मानिए वहाँ पर एसिड या एल्काइल प्रोड्यूस होता है, तो वहाँ पर कौन सा वायरिंग यूज़ करते हैं, यूज़ कर सकते हैं हम लोग, तो वहाँ पर यूज़ कर सकते हैं। देखिए PVC, TRS, VIR, weather proof, कौन सा वहाँ पर हम लोग यूज़ कर सकते हैं, TRS, tough rubber sheath, tough rubber sheath wiring हम लोग यूज़ करते हैं, टीआरएस वायरिंग हम लोग यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, the type of circuit that does not need a coupling capacitor. यहाँ पर जो चार ऑप्शन है उसमें से कौन सा टाइप ऑफ सर्किट में हम लोग हम लोग का कपलिंग कैपेसिटर जरूरत नहीं होता है। ऑप्शन है resistance loaded, transformer coupled, impedance coupled and single turn. तो इसका आंसर होगा option number B, transformer coupled. देखिए ट्रांसफार्मर कपलिंग यूज किया जाता है मैक्सिमम इंपीडेंस मैचिंग के लिए, और इंपीडेंस मैचिंग में कपलिंग कपलिंग कैपेसिटर जो रहता है उसका जरूरत नहीं होता है, ठीक है। तो देखिए हम बोले थे जो सर्किट का क्वेश्चन है, सर्किट का कैसा क्वेश्चन है, क्वेश्चन ईजी है, तो आप लोग देखिए सर्किट ड्रॉ कर लेते हैं, उसके बाद आप लोग देख लीजिए क्या है सर्किट का क्वेश्चन। तो देखिए सर्किट यहाँ पर ड्रॉ किया हुआ है, तो सर्किट में क्या पूछा, the time constant of the network shown in the figure. जो नेटवर्क यहाँ पर शो है वो नेटवर्क का टाइम कांस्टेंट आप लोगों को निकालना है, ठीक है। तो टाइम कांस्टेंट जब रेजिस्टेंस एंड कैपेसिटेंस का टाइम कांस्टेंट होता है तब कैसे हम लोग निकालते हैं, टाउ टाउ से रिप्रेजेंट करते हैं, टाइम कांस्टेंट को। तो टाउ का जो सिंबल है ऐसे लिखा हुआ जा, लिखा जाता है, tau equals to R into C होता है, ठीक है। ये होता है आपका जब रेजिस्टेंस के साथ कैपेसिटेंस का रिलेशन रहता है, और अगर रेजिस्टेंस के साथ इंडक्टेंस का रहता है तब क्या होता है, tau equals to L upon R, ऐसे होता है, tau equals to L upon R, ठीक है। और एक चीज़ है पैरेलल और सीरीज का बात है तो वो हम बता देंगे बाद में, पैरेलल सीरीज में क्या होता है नहीं होता है। तो यहाँ पर देखिए क्या होता है, tau equals to R upon R into C, tau into tau equals to R into C, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करेंगे, आर तो देखिए दो आर है, इसको तो हम लोग को सॉल्व करना पड़ेगा। तो दो आर किस में है, यहाँ यहाँ पर देखिए अगर करंट घुस रहा है यहाँ पर दोनों जगह में डिवाइड हो जा रहा है, तो ये दोनों क्या है, पैरेलल में है, तो आर दोनों आर पैरेलल में है। इसको अगर सॉल्व करेंगे तो क्या होगा, R into R divided by R plus R, तो R square divided by R plus R क्या होता है, टू are. तो दोनों आर से एक आर हम अगर हटा देंगे तो क्या होगा मेरा, आर बाई टू। और कैपेसिटेंस क्या होगा, कैपेसिटेंस भी पैरेलल में ही है, लेकिन हम बोले थे रेजिस्टेंस का उल्टा होता है। रेजिस्टेंस का जो पैरेलल में ये वाला हुआ, कैपेसिटेंस में क्या होता है एज ए सीरीज, मतलब सीरीज में क्या होता है जैसे नॉर्मल ऐड करते हैं कैपेसिटेंस में वैसे होता है। तो कैपेसिटेंस है पैरेलल में, लेकिन उसका जो कैलकुलेशन होगा सीरीज में वैसे होता है। सी प्लस सी तो क्या होगा आपका टू सी, ठीक है। सी इक्विवेलेंट आपका आ गया two C and R equivalent आपका आ गया आर बाई टू। तो यहाँ पर अगर बैठा देंगे तो क्या होगा, देखिए टाउ इक्वल्स टू are के जगह बैठाएंगे R by two into C के जगह बैठाएंगे टू सी, टू टू क्रॉस हो गया मेरा, तो मेरा आंसर क्या आ गया आर सी। तो आर सी मेरा आंसर होगा ऑप्शन नंबर, कौन सा ऑप्शन में है, ऑप्शन देखिए रुकिए एक मिनट, ऑप्शन है आपका सी, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर हो जाएगा, सी आर। फोन तो मेरा गिर गया तो कोई बात नहीं, ऑप्शन नंबर सी इसका आंसर होगा। तो ये था आज का जितना भी टोटल क्वेश्चन। सो तो देखिए अगर ये क्वेश्चन आप लोगों को अच्छा लगा टोटली तो ज़रूर आप लोग लाइक कीजिए। एंड और एक चीज़ हम बता देते हैं आपको, अगर आप लोगों का रिक्वायरमेंट है कि सब्जेक्ट वाइज क्वेश्चन लाए, जैसे कि ओनली कंट्रोल सिस्टम का या तो ओनली डीसी मशीन का, ओनली इंडक्शन मशीन का, ऐसा अगर अलग अलग चाहिए आप लोग तो नेक्स्ट क्लास हम वैसे कर सकते हैं। अगर आप लोग बोल रहे हैं कि नहीं मिक्स्ड क्वेश्चन अच्छा है, डिफरेंट टाइप्स ऑफ क्वेश्चन हम लोग को डिफरेंट टाइप्स ऑफ कॉन्सेप्ट अच्छा लगता है, आ, मतलब अप्लाई करने में भी अच्छा लगता है, तो ये भी ये भी हम कंटिन्यू कर सकते हैं। लेकिन आप लोग कमेंट जरूर कर दीजिएगा कि कौन सा टॉपिक हम करें, अगर करें भी तो कौन सा टॉपिक करें, और ये मिक्स्ड क्वेश्चन करें या तो कोई इंडिविजुअली टॉपिक से क्वेश्चन करे, ठीक है। अगर ये अगर कंटिन्यू आपका अच्छा नहीं लगता है तो ज़रूर हम कर देंगे उसमें कन्वर्ट, ठीक है। तो अगर अच्छा लगा आज का वीडियो तो ज़रूर आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लीजिए और दोस्तों के साथ शेयर कर लीजिए। और ये वीडियो हम बोले पहले इसको स्टील प्लांट के लिए भी चलेगा, कोई बात नहीं, सेम ऑल ओवर इंडिया के किसी भी एग्जाम के लिए चलेगा। मिक्स्ड क्वेश्चन है, अभी कंट्रोल का क्वेश्चन नहीं है इसमें, कोई बात नहीं। प्लान पावर प्लांट का बोले थे तो पावर प्लांट का लाया है, और आपका पावर प्लांट का अगर मिलेगा तो पावर प्लांट का क्वेश्चन भी लाएंगे, आपका जो न्यूमेरिकल होता है उसका भी क्वेश्चन लाएंगे, ठीक है, और कंट्रोल का भी लाएंगे। एक भाई का कमेंट आया था, उसका उसमें स्विच गियर कराने के लिए बोला था, तो ज़रूर हम स्विच गियर भी कराएंगे, ठीक है। तो टेंशन लेने का कोई बात नहीं। तो आज के लिए इतना ही, thank you and good bye.